तो आज मैं आपके साथ डिटेल वीडियो शेयर करूंगी एक स्कीन केर प्रोड़क्ट का जो है यह फेश वास लाइक यह डर्मा को का पोर मिनिमाइजिंग क्ले डेली फेश वास है और यह मेली ओपन पोर्स के लिए है इसमें 1% niacinamide है 2% pH है और इसमें French Green Clay है और यह प्रोड़क्ट I think 100 ml है और इसका प्राइस इसका प्राइस I think इसका प्राइस मुझे याद नहीं है मैं नीचे मेंशन कर दूंगी इसका क्या प्राइस रेंज है अगर आप यह प्रोड़क्ट परचेज करना चाहते हैं तो इसली ओफर पे अबिलेबल होता है लाइक दर्मा को के वेबसाइट से ले सकते हैं या Amazon Flipkart यह किसी भी वेबसाइट से आप इसे परचेज कर सकते हैं अलाइक यह प्रोड़क्ट ट्यूब शेप में है ट्यूब शेप में उन्हें से क्या होता है प्रोड़क्ट ज्यादा वेस्ट नहीं होते हैं आप लाइक यह ट्यूब शेप में तिसे प्रोड़क्ट वेस्ट नहीं होते हैं आप इसली कैरी कर सकते हैं इसे किसी भी बैग म अपने पर्स में और यह इसकी पैकेजिंग मुझे काफी पसंदा ही लाइक यह ब्लू कलर का है यह लिए फेश वास कब यूज करना है बहुत सारे ऐसे लोग है जिसे ओपन पोर्स की दिक्कत है और ओपन पोर्स नहीं जा रहे है तो काफी समय से मुझे भी प्रॉब्लम चल तो लाइक मैंने सर्च कर रही थी तो मुझे यह वेबसाइट पे यह फेश वास दिखा तो मैं सोचे चलो मैं इसे ट्राइ कर लेती हूं क्या पता इससे मेरा ओपन पोस्ट ठीक हो जाए तो मैंने इसे परचेज किया और आइधिंग मैं इसे दो महीने से यूज कर रही हू यह प्रड़क्ट को और मैंने अपने ओपन पोस्ट में काफी फर्क देखा पूरा तो नहीं चला गया लेकि मैं इसे यूज किया और ओपन पोस्ट पूरे खतम हो गया है लेकिन कुछ फर्क दिखने लगा है अभी तो मेरे टू मंत सी हुए है और मैं इसे साइध रेगुल यह है यह पूर्ड़क्ट ओल स्कीण टाइप में like सभी टाइप की स्कीन वाले से यूश कर सकती है और में इस पूर्ड़क्ट को लगाकर दिखाते के इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है और यह हम मेरे फेस्ट पे कैसे वर्क करता है तलाइक एंने टूब शेप में अब इजली से में और थोड़ा ठीक है और आपको क्या करना है अपने फेस पे इसे सर्कुलर मोशन में अपलाई करना है और इसे अपलाई करने के बाद पांच मिनट तक वेट करना है तो मैं आपको यह पुड़क्ट लगा कर दिखाए इसे सर्कुलर मोशन में लगाना है और लगाने के बाद पांच मिनट वेट करें और कोई भी नॉर्मल पानी से आप फेश वास कर सकते हैं तो मैं लगा चुकी हूँ अच्छे से मैंने इसे पूरे स्कीन में मसाज भी कर लिया है और मैं फाइक मिनट वेट करूँगी उसके ब कैसे यह क्लीन करता है to look like Yeah and like you can seeust cả हैं और याज सकते हैं नेकरा फेच्छ बिल्कुल क्लीन हो चुका लोगे टॉंच पार्टिकल शोटी मे एक वहारा यह बिल्कुल जाक Ihnen क्लीन करता है अभ इसी लगाने के बाद में automate बहुत फ्रेश फिल होगा क्योंकि इसमें इसमें क्लेश वास है तो लाइक एक क्लेश की फिलिंग देती है लाइक जब आप इसे वाश करेंगे ना आपको बिल्कुल कूलिंग साइफ फील होगा और काफी अच्छा लगता है आप मेरे स्कीन को देख सकते हैं लाइक बिल्कुल क्लीन हो चुका है लाइक जब मैं फेस वास कर लेती हूं तो मैं उसके बाद लगाती हूं डर्मा को का पोर मिनिमाइजिंग डेली फेस मौशिराइजर यह भी ओपन पोर्स के लिए मेंली यह भी इसकी भी ट्यूब पैकेजिंग है और यह 50 ग्राम प्रोड क्याइन इसका प्राइस भी मैं में यदे मैं से शर्फीत फ्री माचन यह अविल फ्री है और यह काफी क्यूट पैकेजिंग है असकी तो मैं जब टेर्डेडे कर लेती हूं तो मैं यह मौस्चरायजर अपलाई करते हूं और इसकी कंसिसटेंसी आप देख सकते हैं यह वाइट कंसिस्टेंसी में बिल्कुल लाइट वेट है बिल्कुल हैवी फील नहीं होगा हलका सा चिप-चिपा फील होता है क्योंकि मैं इसे लगा रही है मुझे पता है जो भी ओईली स्कीन है उसे प्रॉब्लम हो सकता है जिसके भी ड्राय स्कीन है या नॉर्मल स्कीन है उसके लिए बेस्ट है बट जिसके भी ओईली स्कीन है उसे थोड़ा सा ओईलीनेस फील होगा तो मैं फेस वास करने के बाद इसे पूरी फेस में अपलाई करती हूँ इसे भी पूरे फेस में सर्कुलर मोशन में मसाज करना है लाइक अच्छे से स्कीन में अब्जॉब हो जाए विक्षण का शूरा रखर फेस में नहीं अब्र इसमें साघ्रिव मोशन में अप्लाई करई करें मुझे को भी साइड इफेट नहीं अधा क्यूकि इसने इनग्रीडियेंटिंट्स है वह नेचुर्ल है इसलिए मुझे काफी पसंद आया और मैं थ्री मंस मुझे हो चुके हैं यह सब पोड़क यूज करते हुए और मुझे काफी फर्क नजर आया है open pores के regarding इसलिए मैं इसे continue कर रही हूं और मैं इसका honest reviews यह कर रही हूं लाइक आप मेरे स्कीन देख सकते हैं मैंने face wash कर लिया है उसके उपर यह moisturizer लगा लिया है अब मेरे स्कीन बिल्कुल अच्छे से प्रेप हो चुका है अब मैं इसके उपर कोई भी sunscreen कोई भी foundation लगा के अराम से मैं बाहर जा सकती हूं तो आज की वीडियो में बस इतना ही था अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आयो तो please like, share, comment and subscribe जरूर करें बाइ